देखिए, मुख्यमंत्री arvind kejriwal सिर्फ घोषणाएँ कर रहे हैं जी, क्योंकि उन्होंने पिछले पाँच साल के अंदर काम नहीं किए, तो अब उनको लगता है कि हम बहुत सारी चीज़ों को मुफ्त देकर दिल्ली की जनता का विश्वास प्राप्त कर सकते हैं। और वैसे भी आप घोषणाओं को देखिए, इन्हीं बसों के अंदर उसने सुरक्षा गार्डों की बात की थी, सुरक्षा गार्ड नहीं आए। उन्होंने सीसीटीवी की बात की थी, सीसीटीवी नहीं आए। वाईफाई की बात की थी, वाईफाई नहीं आई। यहाँ तक कि उन्होंने तो मेट्रो रेल के अंदर महिलाओं के लिए फ्री उसकी बात कर दी थी और उसके लिए करोड़ों रुपया विज्ञापन पर भी खर्च कर दिया, किंतु आज तक तो वो हुई नहीं। अब क्योंकि चार महीने के बाद चुनाव है और वो कह रहे हैं कि दो महीने के बाद इसको वो लागू करेंगे, तो ये सिर्फ उनके स्टंट हैं। मैं समझता हूं कि उन्होंने दिल्ली के शासन को मजाक सा बना दिया है। केजरीवाल साहब को ऐसा नहीं करना चाहिए। दिल्ली की जनता जानती है कि वो ये घोषणाएं करके सिर्फ सोचते हैं कि दिल्ली की जनता उनका साथ देगी, पर दिल्ली की जनता ने एक बार यह अनुभव करके देख लिया है कि उन्होंने पाँच साल में कुछ नहीं काम किया। उनको मोदी जी से बहुत कुछ सीखने की जरूरत है।
देखिए, वो बादशाह हैं दिल्ली के, जो, जो चाहे ऐलान कर सकते हैं। जो विकलांग हैं, जो बुजुर्ग हैं, जो नौजवान प्राइवेट यूनिवर्सिटीज़ में पढ़ रहे हैं, उनको भी क्यों नहीं दिया जाता ये मौका? महिलाओं का तो अच्छा है कि ठीक है आपने दिया, लेकिन आप साथ में मेट्रो का भी देने वाले थे। ये इलेक्शन से पहले जो सारे झुंझुने जो है वो दिल्ली वालों को दे रहे हैं, दिल्ली वाले अच्छे से समझते हैं कि दिल्ली का हाल, हाल क्या है। चाहे वो आप हॉस्पिटल जाकर देख लें, जो स्कूल्स की बात करते हैं उनको देख लें, तो लोगों को किस तरीके से, क्योंकि उन्होंने जिस तरीके से हर चीज़ फ्री करने का वादा करके और फिर वापस लेते रहे, जैसे अभी ऑटो वालों को बहुत रियायत दे दी है उन्होंने, तो ये बौखलाहट जाहिर करती है, क्योंकि दिल्ली के लोग हकीकत समझ चुके हैं कि दिल्ली का जो विकास पंद्रह साल में शीला जी के नेतृत्व में हुआ था, उसके बाद विकास कहीं थम गया है। उन तमाम चीज़ों की बात नहीं करना चाहते। वो सोचते चुनाव आता है, पंद्रह दिन में कुछ भी कह के और निकल जाओ। और वो जानते हैं कि चुनाव जो है वो जनवरी के अंदर है, तो अक्टूबर में वो देंगे, और जब सरकार में नहीं आएंगे तो वो वैसे ही चला जाएगा। तो मैं समझता हूं कि इसके बजाय कोई कॉन्क्रीट काम किए जाएं। आज दिल्ली में केवल अड़तीस सौ बसें हैं, जबकि आज दस हजार बसों की आवश्यकता है दिल्ली में। तो उसमें भी आप जो है ये झुंझुना जो थमा रहे हो, कितने लोग अपनी मंजिल तक पहुंच पाएंगे जो हमारी बहनें हैं, माएँ हैं। तो सवाल इस बात का है कि ये जिस तरीके से जब चुनाव नज़दीक आता है और अब साफ देखने को मिल रही है बौखलाहट, क्योंकि ऑटो वाले पूरे साढ़े चार साल बुरा भला कहते रहे। ऑटो वाले जो है जब जिनके सर के ऊपर चुनाव जीता गया था उनके लिए कुछ नहीं किया गया साढ़े चार साल, और ये अब जो रेवड़ियां बांट रहे हैं, तो मैं समझता हूँ ये बौखलाहट है इलेक्शन की, उस वजह से सब हो रहा है।